नमस्कार दोस्तों, मैं आकाश, आपका स्वागत है Deekshaa study centre YouTube channel पर। आज हम लोग फ्रेजल वर्ब में हाँ this is the ninth part guys. Already आठ वीडियोस अपलोडेड है, ज़रूर देख लीजिएगा। उसका लिंक जो है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ज़रूर देख लीजिएगा गाइस। तो चलो आज हम लोग मोस्ट इंपॉर्टेंट और पंद्रह जो है करंट फ्रेजल वर्ब जो है वो इसमें आ, देख लेंगे, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला जो है देखिए टेल अपॉन। टेल अपॉन का मतलब है अफेक्ट एडवर्सली, बहुत ही बुरी तरह कुछ अफेक्ट हो तो उसको हम लोग बोलते हैं टेल अपॉन। जैसे I have warned him that heavy work will tell upon his health. हम लोग मैंने उसको वार्न भी किया था, अगर आ, तुम जो इतना ज़्यादा काम कर रहे हो उसमें तुम्हारे हेल्थ में बहुत ही ज़्यादा असर देगा, बुरा असर देगा, ठीक है। टेल अपॉन का मतलब होता है। नेक्स्ट हम लोग आता है टेक फॉर। टेक फॉर मतलब सपोज टू बी, माने होना। I took the scoundrel for a noble person, मैंने सोचा था वो अच्छे होंगे बट वो ख़राब निकले। टेक फॉर मतलब सपोज, तुम सोच रहे हो नहीं चलो वो तो अच्छा होगा, लेकिन अच्छा नहीं है, बहुत ही बुरा आदमी है। टॉक ओवर मतलब डिस्कस करना। अगर आप कुछ चीज़ डिस्कस कर रहे हो उसका मतलब होता है talk over. I agreed to go home and talk over the matter, मैं एग्री हो गया घर जाने के लिए और ये जो मैटर है उससे डिस्कस करने के लिए, ठीक है। टर्न डाउन मतलब रिजेक्ट करना। आप कोई भी चीज़ को अगर रिजेक्ट कर दे रहे हो उसका मतलब टर्न डाउन होता। The turn down I turn down the request of my father to go to New Delhi. मैंने अपना जो पिताजी का जो है रिक्वेस्ट था जो दिल्ली जाने का, उसको मैंने रिजेक्ट कर दिया, टर्न डाउन कर दिया, ठीक है। उसके बाद आता है टर्न ऑफ, मतलब स्टॉप कर देना। आप कोई भी चीज़ टर्न ऑफ कर रहे हो मतलब उसको स्टॉप कर दे रहे हो, ठीक है, बंद कर दे रहे हो, रोक दे रहे हो। Please turn off the water tap before you go out. घर से जाने से पहले आप जो है अपना घर का जो नल है उसको टर्न ऑफ कर देना, मतलब बंद कर देना। नेक्स्ट आता है टर्न ऑन। टर्न ऑन का मतलब होता है स्टार्ट करना। He turn on the shower to take bath. वो जो है टर्न स्टार्ट, जैसे टर्न ऑफ स्टॉप होता है, टर्न ऑन स्टार्ट करता है, वो शावर स्टार्ट कर दिया बाथ लेने के लिए। नेक्स्ट आता है टर्न ओवर, मतलब चेंज हो जाना। The boat turn over and ten persons were drown. Boat जो है टर्न ओवर मतलब चेंज हो गया, उलट गए और दस की जो है उसी में मृत्यु हो गई। नेक्स्ट देख लेते हैं टर्न आउट मतलब प्रूव। अगर टर्न आउट मतलब कुछ होता है प्रूव या रिवील करना। Nothing ever turn out right for me in life, कुछ भी जो है आ, अच्छा नहीं हो रहा है मेरे लाइफ में, टर्न आउट। टर्न अप मतलब अराइव करना, कुछ भी चीज़ अराइव करना उसका मतलब होता है टर्न अप। मतलब you can stay, you can say what will be turn up next, who can say, कोई भी नहीं बता सकता जो इसके बाद क्या होगा, क्या आने वाला है वो कोई भी नहीं बता सकता। That is means turn up. फिर नंबर टेन देखो, turn watch out. Watch out मतलब लुक आउट, आप ढूंढ रहे हो। If you don't if you do not watch out he might harm you. अगर अब तुम उसको अच्छा से नहीं देखोगे वो क्या कर रहा है नहीं कर रहा है, तो वो तुम्हें हार्म हानि पहुंचा सकता है। वाइप अवे मतलब रिमूव कर देना, पूरी तरह से हटा देना। The marks of blood were wiped away by the accused. जो दोषी था उसने क्या किया, जो भी ब्लड के जो भी मार्क्स थे उसको अच्छी तरह से रिमूव कर दिया, वाइप अवे कर दिया।
उसके बाद आता है वाइप आउट। वाइप आउट का मतलब होता है, देखो वाइप आउट का मतलब होता है डिस्ट्रॉय कंप्लीटली, पूरी तरह उसको जो है ख़त्म कर देना। We must try to wipe out poverty from the country. हम लोग को जो है ये पूरा ट्राई करना चाहिए, जो भी हमारे पॉवर्टी है उसको ख़त्म करना हमारे देश से। नेक्स्ट आता है वर्क अपॉन, मतलब इन्फ्लुएंस करना, कोई भी चीज़ आप प्रभावित कर रहे हो। The leader try to work upon the mob, ठीक है, जो लीडर है वो इन्फ्लुएंस कर रहे मॉब के ऊपर जो है अपना इन्फ्लुएंस ला रहे हैं। ब्रेक विद मतलब ट्रेडिशंस एंड कस्टम से आप कोई भी हाँ, जो है चल रहा है। It is very difficult to break with past customs. बहुत ही जो पुराने कस्टम्स है उससे हाँ, पीछा छुड़ाना या उसको हाँ, बंद कर देना, ख़त्म कर देना, ये बहुत ही टफ हो जाता है। पुल इन मतलब इंटर करना। As a train pulled in, जैसे ट्रेन एंटर किया, the passenger run here and there, passenger इधर उधर भागने लगे, ठीक है गाइस। तो देखो ये नाइन्थ वीडियो था और एक वीडियो में आपको पूरा कवर अप हो जाएगा। आ, तो ज़रूर हंड्रेड गोल्डन रूल्स ग्रामर के दिए हुए हैं, वन फिफ्टी जो है ये Phrasal Verbs है। इसके बाद में आपको और भी जो इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगे जैसे अप्रोप्रिएट प्रीपोजिशन और स्पेलिंग जो हमेशा एग्जाम में आती ही है और कुछ उसमें चुनिंदे ही आते हैं, तो वो ज़रूर मैं आपको करा दूंगा। तो thanks for watching, फिर मिलते हैं एक नया वीडियो के साथ। Till then good bye.